नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका बेसिक ELECTRICAL में। और आज मैं आपको बताने वाला हूँ ALUMINIUM CABLE CURRENT CAPACITY। Aluminium की जो XLPE INSULATED CABLE होती है दोस्तों, उसकी CURRENT CAPACITY क्या होती है वो मैं आपको बताने वाला हूँ। यहाँ हमने दोस्तों चार चीज़ें ली हुई है। फर्स्ट है केबल साइज, वो है स्क्वायर एम एम में, और एक है सिंगल कोर केबल। जो भी केबल ली हुई है दोस्तों हमने single core, two core, three या फोर कोर केबल, ये सारी XLPE INSULATED है ALUMINIUM CABLE। दोस्तों इनकी CURRENT CAPACITY देखेंगे। फर्स्ट देखेंगे दोस्तों चार स्क्वायर एम एम की ALUMINIUM CABLE जो कि XLPE INSULATED है। दोस्तों अगर ये सिंगल कोर की है तो इसकी CURRENT CAPACITY कितनी होगी, सोलह एम्पियर। और अगर ये टू कोर केबल है चार स्क्वायर एम एम की तो इसकी CURRENT CAPACITY होगी दोस्तों तेरह एम्पियर। और जबकि ये थ्री कोर या फोर कोर है तो उसकी CURRENT CAPACITY होगी दस एम्पियर। ये कौन सी केबल है दोस्तों, फोर स्क्वायर एम एम की ALUMINIUM XLPE INSULATED CABLE के लिए है दोस्तों। दोस्तों थ्री और फोर की केबल के लिए CURRENT CAPACITY सेम है। सेकंड है दोस्तों सिक्स स्क्वायर एम एम की ALUMINIUM CABLE। थर्ड है दोस्तों ten square M M cable. Ten square M M की केबल अगर सिंगल कोर है दोस्तों तो उसकी कैपेसिटी, CURRENT CAPACITY होगी पच्चीस एम्पियर। जबकि टू कोर अगर यही केबल टू कोर में है तो इसकी CURRENT CAPACITY होगी बाईस एम्पियर या ट्वेंटी टू एम्पियर। अगर दस स्क्वायर एम की केबल अगर दोस्तों थ्री या फोर कोर है तो उसकी CURRENT CAPACITY होगी उन्नीस एम्पियर। दोस्तों अगर सोलह स्क्वायर एम की ALUMINIUM CABLE है XLPE INSULATED और सिंगल कोर है तो उसकी जो CURRENT CAPACITY होगी वो होगी पैंतीस एम्पियर। जबकि टू कोर केबल है दोस्तों तो उसकी कैपेसिटी होगी CURRENT CAPACITY तीस एम्पियर। और थ्री या फोर कोर की अगर केबल है तो उसकी CURRENT CAPACITY होगी अट्ठाईस एम्पियर। दोस्तों अगर पच्चीस स्क्वायर एम एम की केबल है ALUMINIUM XLPE INSULATED तो अगर वो सिंगल कोर है तो उसकी CURRENT CAPACITY होगी फोर्टी टू एम्पियर यानी बयालीस एम्पियर। जबकि टू कोर की है तो उसकी CURRENT CAPACITY होगी चालीस एम्पियर। और थ्री या फोर कोर में अगर वो केबल है तो उसकी CURRENT CAPACITY होगी दोस्तों पैंतीस एम्पियर। एक है दोस्तों पैंतीस स्क्वायर एम एम की केबल। पैंतीस स्क्वायर एम एम की अगर केबल है दोस्तों और वो सिंगल कोर है, XLPE INSULATED single core cable है एल्यूमिनियम की, तो उसकी सिंगल कोर में कैपेसिटी होगी CURRENT CAPACITY पैंसठ एम्पियर, सिक्सटी फाइव एम्पियर। और टू कोर केबल है तो उसकी CURRENT CAPACITY होगी फिफ्टी एट एम्पियर। जबकि थ्री या फोर कोर की केबल है दोस्तों तो उसकी CURRENT CAPACITY होगी फिफ्टी टू, बावन एम्पियर दोस्तों। एक है दोस्तों पचास स्क्वायर एम की केबल। पचास स्क्वायर एम की केबल सिंगल कोर है दोस्तों तो उसकी CURRENT CAPACITY होगी अस्सी एम्पियर। जबकि टू कोर की केबल है तो उसकी CURRENT CAPACITY होगी सत्तर एम्पियर। और थ्री या फोर कोर की केबल है तो उसकी CURRENT CAPACITY होगी सिक्सटी टू एम्पियर। जबकि सत्तर स्क्वायर एम की केबल लेंगे दोस्तों हम, XLPE INSULATED ALUMINIUM की केबल है तो दोस्तों सिंगल कोर होगी तो उसकी CURRENT CAPACITY होगी नब्बे एम्पियर। जबकि टू कोर है तो उसकी CURRENT CAPACITY होगी अस्सी एम्पियर। और थ्री या फोर कोर है तो उसकी CURRENT CAPACITY होगी सत्तर एम्पियर।
दोस्तों पचानवे स्क्वायर एम की केबल है तो उसकी सिंगल कोर केबल है पचानवे स्क्वायर एम की तो उसकी CRUNT CAPACITY होगी दोस्तों 120 एम्पियर। जबकि टू कोर है तो उसकी CRUNT CAPACITY होगी दोस्तों 115 एम्पियर। जबकि थ्री या फोर कोर केबल है पचानवे स्क्वायर एम की aluminium XLPE insulated, three या फोर के कोर केबल है दोस्तों तो उसकी जो CRUNT CAPACITY होगी वो होगी 100 एम्पियर। अब देखते हैं दोस्तों 120 स्क्वायर एम की केबल है, वो सिंगल कोर है दोस्तों 120 स्क्वायर एम की केबल, तो इसकी CRUNT CAPACITY होगी सिंगल कोर के लिए एक सौ तिरपन एम्पियर, one fifty three ampere. जबकि टू कोर की केबल है तो उसकी CRUNT CAPACITY होगी 133 यानी 133 एम्पियर, और अगर थ्री या फोर कोर की केबल है तो उसकी CRUNT CAPACITY होगी 118 एम्पियर। अब देखते हैं दोस्तों 150 स्क्वायर एम केबल, डेढ़ सौ स्क्वायर एम की केबल XLPE insulated है, एल्यूमिनियम की केबल दोस्तों, ये सिंगल कोर CRUNT CAPACITY होगी इसकी एक सौ अट्ठासी एम्पियर। जबकि टू कोर केबल है तो दोस्तों उसकी होगी 160 यानी 160 एम्पियर, और थ्री या फोर कोर की केबल है तो उसकी CRUNT CAPACITY होगी 140 एम्पियर। दोस्तों एक सौ पिचासी स्क्वायर एम की केबल अगर यहाँ लेंगे हम दोस्तों तो उसमें सिंगल कोर जो केबल होगी XLPE insulated aluminium की केबल है तो सिंगल कोर में उसकी CRUNT CAPACITY होगी 230 एम्पियर, जबकि टू कोर में उसकी CRUNT CAPACITY होगी दोस्तों 202 एम्पियर। और यही केबल थ्री या फोर कोर केबल होगी तो उसकी CRUNT CAPACITY होगी 175, एक सौ पिचहत्तर एम्पियर। 240 स्क्वायर एम की केबल है दोस्तों तो उसके लिए सिंगल कोर की कैपेसिटी होगी 270 एम्पियर, टू कोर की केबल होगी तो उसकी CRUNT CAPACITY होगी दो सौ चौपन एम्पियर, और थ्री कोर की केबल होगी तो 220 एम्पियर इसकी CRUNT CAPACITY होगी। ये 220 एम्पियर दोस्तों थ्री और फोर कोर दोनों के लिए। अगर दोस्तों 300 स्क्वायर एम की केबल है और सिंगल कोर है तो इसकी CRUNT CAPACITY होगी दोस्तों 340 एम्पियर, और टू कोर की केबल है तो इसकी CRUNT CAPACITY होगी 315 एम्पियर, और थ्री या फोर कोर की केबल है तो इसकी CRUNT CAPACITY होगी 270 एम्पियर। तो दोस्तों ये था XLPE insulated aluminium cable की CRUNT CAPACITY. तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, फॉलो कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। जिस भी प्लेटफॉर्म पर आप ये वीडियो देख रहे हैं दोस्तों, चाहे फेसबुक हो, यूट्यूब हो, इंस्टाग्राम हो, आप इस वीडियो को लाइक, शेयर, फॉलो और सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद दोस्तों।